अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं saman usman. आज मैं जिस प्रोडक्ट का आपके साथ Review कर रही हूँ वो है कि Ponds whitening facial foam. Ponds का जो है flawless white वाला facewash है, ठीक है। इसके ऊपर फेशियल फोम लिखा हुआ है तो कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद ये क्लेंज़र है या फेशियल में यूज़ होने वाला क्लेंज़र है, तो ऐसा नहीं है, ये आम रूटीन वाला ही क्लेंज़र है, ठीक है। और ये जो है मेरे पास जो है ये मेड इन मलेशिया है। आप ये लैंग्वेज देख सकते हैं, ये मलेशियन प्रोडक्ट्स के ऊपर ही लिखी होती है। प्राइस इसकी जो है ये है 450। ये दो तरह की प्राइजेस में आता है, एक, अ, 200 वाला है और एक 450 वाला है। तो मैं आपको जो सजेस्ट करूँगी वो 450 वाला करूँगी, 200 वाला आप मत लें। और दूसरी बात ये जो 450 वाला है इसकी जो अंदर वाली लिड है वो जो है white कलर की है और अंदर से भी जो facewash है वो पिंक कलर का नहीं है, ऐसे थोड़ा वाइटिश वाइटिश है। जो कि दूसरा है वो टोटली पिंक होता है, जो 200 वाला है। ये थोड़ा सा पिंक पिंकिश फॉर्म में तो है, लेकिन पिंकिश भी white की फॉर्म में जो जा रहा है वो वाला है। और इसकी जो लिड है ये भी अंदर से white है, अदरवाइज सिल्वर कलर की होती है जो 200 वाला है, ठीक है। और सम टाइम 200 वाले की भी white होती है, रेप्लिका होता है, तो उससे भी आप अवॉइड करें। अभी कौन से स्किन टाइप के लिए अच्छा, वैसे तो PONDS के जो प्रोडक्ट्स हैं वो ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत बहुत बेस्ट होते हैं, बट ये वाला जो है ये उनकी स्किन को और ज़्यादा ड्राई कर देगा। तो सर्दियों में जो विंटर सीज़न है उसमें ड्राई स्किन वाले जो हैं वो ये वाला PONDS का जो है अवॉइड करें, यूज़ मत करें, इससे उनकी स्किन जो है ड्राई हो सकती है। अदरवाइज एक्स्ट्रा जिनकी ड्राई स्किन है वो अवॉइड करें, अदरवाइज़ ये ड्राई कॉम्बिनेशन ऑयली हर तरह की स्किन के लिए बहुत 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 बेस्ट है, ठीक है। इसके अंदर थोड़े छोटे छोटे से जो होते हैं वो बीड्स होते हैं, जैसे एक, अ, स्क्रब के अंदर होते हैं, बट स्क्रब के अक्सर थोड़े हार्श होते हैं, बट ये ना होने के बराबर है उस तरह। 2 मिनट्स के लिए आपने ये facewash जो अपने फेस पे लेना है, स्क्रबिंग करनी है, देन फेस को वॉश कर लेना है। सारी डर्ट और स्पेशली जिनकी ओपन पोर्स होते हैं ऑयली स्किन वालों के, उनके पोर्स क्लीन होंगे और एकदम से फ्रेश आपकी स्किन हो जाएगी। अच्छा, फर्स्ट यूज़ में आपको इसका इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा, फर्स्ट यूज़ के बाद सेकंड थर्ड यूज़ में आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और सबसे बड़ी बात यह कि ऑयली स्किन वालों में जिनका, अ, ज़्यादा सीबम प्रोड्यूस होता है, ऑयल ज़्यादा फेस के ऊपर प्रोड्यूस होता है, उनके लिए ये PONDS का facewash बेस्ट है। इससे आपको तकरीबन 1 या 2 घंटे इससे facewash करने के बाद 1-2 घंटे तक आपके फेस के ऊपर स्वेटिंग नहीं होती। अच्छा, ड्राई स्किन वाले इसको अगर विंटर्स में यूज़ नहीं करना है तो स्वेटिंग ड्राई स्किन हो, नॉर्मल ऑयली कॉम्बिनेशन कोई भी स्किन हो, समर्स में स्वेटिंग होना लाजमी है, ठीक है। तो तब ये आप यूज़ कर सकते हैं, इससे स्किन बहुत बहुत बेस्ट हो जाती है, ठीक है। आपको स्वेटिंग नहीं होती, आपको ऑयल का जो सीबम प्रोडक्शन है वो थोड़ा सा कम हो जाता है और ये बेस्ट बेस्ट है। दूसरी बात ये कि जिनकी इस फेस के ऊपर एक्टिव एक्नी है, अच्छा जिनकी एक्नी है एक हफ़्ता हो गया हो या 3 टू 4 डेज़ पिंपल्स हो गए हैं को हो गए हैं, वो तो इसको यूज़ कर सकते हैं बिकॉज उस स्किन के ऊपर ऑयल नहीं आता। जब ऑयल नहीं आता तो आपकी एक्नी ड्राई होना स्टार्ट हो जाती है और ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो उसके लिए तो बेस्ट है। बट अगर किसी के फेस के ऊपर एक्टिव एक्नी और बहुत ज़्यादा एक्नी है तब वो इसको यूज़ ना करे 1-2 दिन के लिए, क्योंकि इसके अंदर सैलिसिलिक एसिड नहीं है। बट फिर भी इसके अंदर जो एसिड है वो मैं आपको दिखा सकती हूँ कौन सा है।
सिट्रिक एसिड जो कि पिंपल्स के लिए बहुत बेस्ट होता है, उससे पिंपल्स ख़त्म हो जाते हैं। आप एक दो दिन इसको यूज़ करके देख लें, अगर आपके पिंपल्स ख़त्म नहीं हो रहे, एक्टिव एक्नी नहीं ख़त्म हो रही, एक्टिव ही है, तो आप इसको मत यूज़ करें। फिर आप कोई और गार्नियर का ले लें या फिर कोई जेल फॉर्म वाला ले लें, फेशियल फॉर्म वाला मत लें, क्योंकि इसे थोड़ा सा अगर आप अपने फेस के ऊपर लगाते हैं ना, बहुत ज़्यादा जो है डिटर्जेंट की जैसे फॉर्म बन जाता है पूरा, उस तरह पूरा फेस के ऊपर फॉर्म बन जाता है और ये चलता भी बहुत ज़्यादा है। तो आप फिर वो वाला ले लें जिससे फॉर्म ना बनता हो, वो वाला ले लें, एक्टिव एक्नी अगर आपकी है। अदरवाइज़ अगर कोई एक्नी है, एक्नी के निशान है, पुरानी एक्नी है, तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑयली टू कॉम्बिनेशन स्किन के लिए तो ये बेस्ट बेस्ट है, ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है, but in summers not in winters, ठीक है। इससे उनकी स्किन ड्राई हो सकती है। फिर भी अगर आपने यूज़ करना है, ड्राई स्किन वालों को भी पिंपल्स हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप कोई भी लाइट सा मॉइस्चराइज़र उसके ट्वेंटी मिनट्स के बाद अप्लाई कर लें अपनी स्किन के ऊपर। अदरवाइज़ आप जो है कोई मॉइस्चराइजिंग क्रीम अप्लाई कर लें, लोशन इसके ऊपर अगर एक्नी है तो आप मत लगाएं, ठीक है। बेस्ट है। इसके अलावा जो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और हर तरह की स्किन के लिए बेस्ट है। और दूसरी बात, ये मेडिकेटेड नहीं है तो इसको 18 से कम एज वाली गर्ल्स भी इसको यूज़ कर सकती हैं। एंड सेकंड थिंग, इसको बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हैं बिकॉज़ ये फेशियल फॉर्म है तो उनकी भी डर्ट जो है ओपन पोर्स के अंदर जाके क्लीन हो जाएगी या जो भी फेस के ऊपर है, ठीक है। अब आते हैं इसके सेकंड ऑप्शन की तरफ, क्या ये वाइटनिंग करता है स्किन को? ये वाइटनिंग नहीं करता, ठीक है। एवरलाइन का जो पिंक वाला है वो वाइटनिंग करता है, मैंने उसका भी आपको Review दिया हुआ है। तो ये जो है ये वाइटनिंग इफेक्ट देता है सिर्फ टेन टू ट्वेंटी मिनट्स जैसे facewash करने के बाद है, बट ओवरऑल वाइटनिंग इफेक्ट नहीं देता, वाइटनिंग कास्ट नहीं देता, ठीक है। स्किन को white नहीं करता। हाँ, ये एक काम करता है कि स्किन के ऊपर से जो डर्ट है वो बहुत बहुत अच्छे तरीके से ये रिमूव करता है। तो डर्ट जैसे अगर ऑयल और जैसे अगर कोई बाहर से आ रहा है तो उसने यूज़ करना है तो ये बहुत अच्छे तरीके से पोर्स के अंदर तक जाके इसको डर्ट को क्लीन करता है, इतना अच्छा है, ठीक है। इससे एक्नी नहीं होती। दूसरी बात ये कि हाँ, अगर किसी की बहुत बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑयली स्किन है और पूरा साल फेस के ऊपर एक्नी रहते हैं तो उनको थोड़ा सा इशू हो सकता है। अदरवाइज़ जिनको मौसमी एक्नी एक्नी होती है तो उनको इससे वेदर वाइज एक्नी होती है तो कोई इफेक्ट नहीं होगा, वो इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर कोई भी आपने इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं आपको इसको बैक साइड से भी दिखा देती हूँ और ये इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये लिखे हुए हैं, ये भी आप देख सकते हैं कि ये कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हैं। इसके इंग्रेडिएंट बहुत अच्छे हैं, इसमें ग्लाइकोल भी है और उसके अलावा ग्लिसरीन भी है, वाटर भी है। हमारी स्किन को वाटर की भी बहुत ज़रूरत होती है। और दूसरी बात लॉरिक एसिड भी है। फॉर एग्जांपल ये दोनों एसिड वो एसिड हैं जो हमारी स्किन के ऊपर पिंपल्स होते हैं उनसे फाइट करने के लिए ये काम आते हैं।
सिट्रिक एसिड और वाटर भी है, ग्लिसरीन भी है कि अगर किसी की ड्राई स्किन है तो इससे स्किन को ये ड्राई नहीं करता, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ड्राई नहीं करता। तो जिस चीज़ प्रोडक्ट के अंदर ग्लिसरीन होती है वो वाला facewash है, वो प्रोडक्ट जो है वो ड्राई स्किन वालों के लिए, एक्सट्रीम ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट होता है। फिर भी अगर आपने इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.